हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। तो बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने हमें मैसेज किया था, कमेंट्स में भी हमें बताया था कि सर IUPAC नामकरण पर वीडियो बनाइए। तो हम आज के इस वीडियो में IUPAC नामकरण पर वीडियो बना रहे हैं। और मैं यही कहूँगा, देखिए मैं केवल उन स्टूडेंटों के लिए खासकर ये वीडियो बना रहा हूँ जिनको कुछ भी नहीं आता है, IUPAC नामकरण को बिल्कुल नहीं आता है, वो बेसिक टू हाई समझना चाहते हैं। ठीक है, तो हम पूरा बेसिक से बात करेंगे, पूरा बेसिक टू हम हाई तक बात करेंगे। तो मैं यही कहूँगा कि जो भी स्टूडेंट को कुछ भी समझ में नहीं आता है वो आज के इस वीडियो में बने रहिए। मैं उनसे कहना चाहूँगा कि आपको छोटे से लेकर आपको हाई लेवल तक हम लेकर चलेंगे। ठीक है, निश्चिंत रहिएगा, थोड़ा सा समय लगेगा क्योंकि IUPAC नामांकन इतना तो ईजी नहीं है, परंतु जितना हो सकेगा उतना हम आपको ईजी करके बताएंगे। तो देखिए, हमें सबसे पहली बात बेसिक कुछ बातें हैं जो हमें पता रहना चाहिए। इसका IUPAC नामांकन है ना, इसका बहुत सारा नियम होता है, उस नियम को याद करने के बाद थोड़ा सा समझेंगे, उसके बाद हमें पता चलेगा, परंतु हम आपको नियम वम कुछ नहीं बताएंगे। ठीक है, पहले आपको दो चीज़ें बस केवल आपको पता होना चाहिए। सबसे पहली बात कि यदि कार्बन एक हो, कार्बन दो हो, कार्बन तीन हो, कार्बन चार हो, तो उसको हम क्या कहेंगे। जैसे सपोज that, देखिए यदि कार्बन एक होता है तो उसे हम मेथ कहते हैं, दो कार्बन एथ, तीन कार्बन प्रोप, चार कार्बन ब्यूट। ठीक है, तो ऐसे आपको याद रख लेना है, दस होगा तो डेक कहेंगे। तो इसी तरह meth, eth, prop, but, pent, hex, hept, oct, non और डेक। तो ये आपको याद कर लेना है कि कार्बन यदि छः रहेगा तो हम क्या कहेंगे, हेक्स कहेंगे। कार्बन यदि चार रहेगा तो ब्यूट कहेंगे। अब किस प्रकार कार्बन रहेगा चार, वो सब हम एग्जाम्पल यहाँ पे लिया है ना, देख रहे हैं बेसिक टू हाई हमने लिया हुआ है, सब आपको समझ में आएगा, बिना प्रैक्टिस का कुछ नहीं आने वाला। मैं यही कहूँगा कि सबसे पहली बात, जो भी स्टूडेंट हमसे चाहते हैं सीरियस होकर समझना, मैं उनसे खासकर कहना चाहूँगा कि आपको बेसिक से समझना है ना, तो सबसे पहले तो इतना याद कर लीजिएगा, समझ गए। उसके बाद अब देखिए, यदि कार्बन और कार्बन के बीच सिंगल बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड होता है मतलब एकल बंध होता है, तो उसे हम उसके अंत में हम क्या कहेंगे, एन कहेंगे। ठीक है, अब कहां पे एन कहेंगे उस पर आपको ध्यान नहीं देना है। ठीक है, अगर डबल बॉन्ड होगा तो इन कहेंगे और ट्रिपल बॉन्ड होगा तो आइन कहेंगे। इतनी बात समझ गए, इसको अपने कॉपी पेन में साइड में लिख लीजिए, अभी आपको समझ में आएगा। ठीक है, कैसे हम करेंगे। तो देखिए हम क्या करेंगे, आपको प्रैक्टिस कराते जाएंगे और उसी प्रैक्टिस आप करेंगे ना तो आपको समझ में भी आता जाएगा। और नियम को थोड़ा सा आप जितना देखिए, IUPAC नामांकन जो है ना, ये आपके प्रैक्टिस पर निर्भर करता है। ठीक है, समझते जाएंगे और प्रैक्टिस भी होता जाएगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो इतनी बात समझ के, अब देखिए हम सबसे पहले ऊपर हम छोटे से बेसिक लेवल से स्टार्ट कर रहे हैं, बेसिक मतलब छोटे से ही, ठीक है। जिनको ज़्यादा पता है मैं उनसे कहना चाहूँगा थोड़ा सा सब्र रखिए, हाई आएगा, ठीक है, और भी ज़्यादा बड़ा बड़ा आएगा तो उसमें भी हम बात करेंगे। पहले तो जो कमज़ोर हैं, जिनको मान लेते हैं आता ही नहीं है IUPAC नामांकरण, वो तो सीख लें, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने लिख लिया है C H three C H three. अब मैं आपसे पूछूं, सबसे पहली बात मैं पूछूं कि यहाँ पे कार्बन की संख्या कितनी है, तो आप क्या कहेंगे, कार्बन की संख्या दो है। कितनी है? दो है। एक कार्बन ये है, एक कार्बन ये है, दो कार्बन है। तो दो कार्बन होता है तो हम क्या कहते हैं, यदि दो कार्बन हो तो उसे हम एथ कहते हैं। कहते हैं कि नहीं कहते हैं? बिल्कुल कहते हैं। तो हम इसका पहले नाम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे एथ। ठीक है जी, हमने एथ लिख दिया। उसके बाद मैं पूछूं आपसे कि इसके बाद बताइए कि इसमें एक बंद है या दो बंद, तो आप कहेंगे एकल बंद है, मतलब सिंगल बॉन्ड है। तो सिंगल बंद यदि होगा कार्बन कार्बन के बीच तो हम क्या कहेंगे, एन पढ़ेंगे। तो हम क्या करेंगे, एथ और फिर से इधर एन लिख देंगे। अब मैं पूछूं कि इन दोनों को मिलाकर हमें क्या मिल रहा है, तो एथ और एन को मिलाएंगे तो एथेन बनेगा कि नहीं, तो इसे हम लिखेंगे एथेन। बताइए आपको सबसे बेसिक से आपको पता चल रहा है कि नहीं। देखिए हमने कुछ नहीं किया है, हमने कहा कि सबसे पहले कार्बन की संख्या देखिए, तो कार्बन की संख्या दो थी तो हमने एथ लिख लिया। उसके बाद सिंगल बॉन्ड है तो एन यहाँ पे लिखा है तो एन हमने लिख दिया, तो एथ और एन, तो एथेन हम कह सकते हैं इसको। समझ में आ गया। तो इसका नाम क्या होगा, एथेन होगा। कौन सा नाम, IUPAC नाम। मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। ठीक है, आते हैं दूसरे पे, एक एक करके आपको समझ में आएगा, आपको निश्चिंत रहना है, थोड़ा सा सब्र रखना है, पूरा हम बेसिक टू हाई लेवल तक चलेंगे। उसके बाद देखिए, उसके बाद आता है C H two double bond C H two. अब मैं आपसे पूछूं कि इसमें बताइए आप कार्बन की संख्या कितनी है, तो आप क्या कहेंगे कि सर कार्बन की संख्या यहाँ पे दो है, तो दो होगा तो हम दो को क्या कहते हैं, एथ कहते हैं, तो हम लिखेंगे एथ। ठीक है जी, बीच में प्लस देंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि बॉन्ड कितना है, इसके बीच में डबल बॉन्ड बन रहा है। ठीक है, तो डबल बॉन्ड बन रहा है तो इसको मतलब क्या हुआ, इन हम कहेंगे, डबल बॉन्ड बनेगा तो इन कहेंगे। तो अब बताइए इसको हम क्या कह सकते हैं, एथ और इन, एथीन कह सकते हैं, तो हम इसको कहेंगे एथीन। तो मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे हमने कहा कार्बन दो है तो एथ, डबल बॉन्ड है तो इन, एथीन, तो एथीन हो गया IUPAC नाम। तो मैंने इसीलिए आपसे कहा था कि ये आप याद रखेंगे तो ये ज़्यादा कुछ नहीं है यार, क्या ज़्यादा क्या है, आप तो याद कर सकते हैं ना इसको, मेथ एथ प्रो ब्यूट पेंट इस तरीके से आप याद कर सकते हैं, ऐसे एन इन आइन आप याद ही कर सकते हैं। तो इतना तो कम से कम आप याद कर ही सकते हैं। उसके बाद प्रैक्टिस करते हैं, जितना आप प्रैक्टिस करेंगे उतना समझ में आएगा। मैं यही कहूँगा साइड में इसको आप लिख लीजिएगा।
अपने तीसरे क्वेश्चन पे, तीसरा हमारा क्वेश्चन है C H triple bond C H. अब देखिए अगर हम तीसरे पे आए तो फिर से हम वही रूल अपनाई करेंगे। सबसे पहले हम देखेंगे कि कार्बन की संख्या कितनी है, तो कार्बन की संख्या तीन है, सॉरी दो है, एक कार्बन एक, एक कार्बन ये, दो कार्बन है, तो फिर से दो कार्बन होगा तो एथ लिखेंगे, तो वही बात हम लिखेंगे यहाँ पर एथ। और तीन, तीन बंड है तो इसको आइन कहेंगे, एथ और आइन, ठीक है। आइन हमने क्यों कहा, अरे तीन बंद होगा तो आइन ही ना कहेंगे। तो अब इसको एथ और आइन का मिलाएंगे तो क्या हो जाएगा, एथाइन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एथाइन। तो ये बात आपको समझ में आ गया कि अगर तीन बॉन्ड होगा, मतलब अगर दो कार्बन है तो एथ और तीन बॉन्ड है तो हम आइन कहेंगे तो एथाइन हो जाएगा। परंतु आप कहेंगे कि सर क्या हमें ये सब कुछ लिखना होगा, तो देखिए आपको कुछ नहीं लिखना होगा। यदि C H triple bond C H आता है तो आपको ये सब नहीं लिखना होगा, ये तो मैं समझाने के लिए लिख रहा हूँ। आपको नॉर्मली ये सब बस केवल लिखना होगा, ये वाला समझ में आ रहा है ना, तो ये केवल आपको लिखना होगा डायरेक्ट। मैं तो समझाने के लिए बेसिक लेवल से बता रहा हूँ, जिससे जो स्टूडेंट है, जो आप हैं, वो बेहतर तरीके से समझ पाएँ। क्योंकि मैं जानता हूँ ना कि बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको नहीं समझ में आता है IUPAC नामकरण। मुझे भी, मैं जब पढ़ता था तो मुझे भी नहीं समझ में आता था, ठीक है। तो बहुत ही मेहनत किया गया तब जाकर थोड़ा समझ में आया है। और बिना प्रैक्टिस का तो आएगा ही नहीं, बहुत ज़्यादा आपको प्रैक्टिस करना होगा, ठीक है, तब जाकर आपको आएगा। तो धीरे धीरे हम एक एक करके प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, समझते हुए भी चल रहे हैं, यही तो बेटर है ना। तो इसी प्रकार करेंगे। आते हैं चौथे पर। हाँ देखिए हमने तीन देख लिया है, चौथा आप देख रहे हैं। अब देखिए थोड़ा सा अब हार्ड आएगा तो आपको निश्चिंत रहना है, समझ में आएगा आपको। देखिए यहाँ पे देखें तो C H three single bond है, फिर से सी एच टू, फिर से सिंगल बॉन्ड, फिर से C H two single bond, C H two single bond, C H three. अब आपका सबसे पहला काम ये होगा कि इसके अंदर आपको देखना है कि बॉन्ड कितना है। इसमें एक बंद बन रहा है, इसमें भी एकल बंद, एकल बंद, एकल बंद, मतलब सभी में देखें तो सिंगल बंद बन रहा है, सिंगल बॉन्ड बन रहा है। तो इसका मतलब सिंगल बॉन्ड बन रहा है, तो सिंगल बॉन्ड के लिए हम एन का प्रयोग करेंगे, ये आपके दिमाग में होना चाहिए। अब हम देखेंगे कि इसमें सी एच थ्री कितना, मतलब सी एच कितना है, मतलब सॉरी सी कितना है, कार्बन की संख्या कितनी है। तो अगर हम देखें तो एक कार्बन यहाँ पे, दो, तीन, चार और पाँच, तो पांच कार्बन है। तो पांच के लिए हम क्या पेंट का यूज करेंगे, पांच है तो पेंट कहेंगे कि नहीं। तो सबसे पहले हम यही लिखेंगे, पांच कार्बन है ना, तो हम लिखेंगे पेंट। अब प्लस हम बीच में दिखेंगे, और सभी में हम देख रहे हैं सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड के लिए एन का प्रयोग करते हैं, तो पेंट और एन हम यहाँ पे लिख देंगे। तो अब बताइए इसको हम क्या कह सकते हैं, पेंटेन कह सकते हैं।
बताइए पेंटेन हम कह सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल कह सकते हैं। तो आपको समझ में आया हमने क्या कहा? देखिए थोड़ा सा आपको इससे तो हार्ड ही लग रहा होगा, परंतु कितना इजी है। सबसे पहले हम देख लेंगे कि कार्बन की संख्या कितनी है, एक दो तीन चार पाँच कार्बन है, तो पेंट लगा दिया। सभी में सिंगल बॉन्ड है तो हमने एन लगा दिया, पेंट और एन पेंटेन हो जाएगा। समझ गए होंगे आप। उसके आगे आते हैं। अब देखिए फिर से हमारा आता है पांचवा क्वेश्चन। अब देखिए पांचवा और थोड़ा सा हार्ड हो गया, एक एक करके थोड़ा सा और क्या हो जाएगा, हाई लेवल में हम चलते जाएंगे। बेसिक टू हाई हमने कहा है आपको, जिनको कुछ नहीं आता है वो इस लेवल से वो सीख सकते हैं और बहुत ही हाई तक चल सकते हैं। बेसिक यहीं से स्टार्ट होता है, जो हमने आपको बेसिक से बताया है, क्योंकि मैं बेसिक से ही आपको बताता हूँ, क्योंकि मुझे नहीं पता कि कौन स्टूडेंट कितना पढ़ा हुआ है। मैं चाहता हूं कि कोई भी स्टूडेंट हो, कोई भी यदि आप, आ, आपको बहुत ज़्यादा आता है तो भी, यदि कम आता है तो भी, आपको बेसिक से समझ में आए, क्योंकि जो कमज़ोर हैं वो मतलब पीछे ना रहे हैं, ठीक है, वो भी आगे बढ़ें, इसलिए मैं बेसिक से बताता हूँ, ठीक है। अब मैं आशा करता हूँ कि जितना अभी तक हमने बताया है वो आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं अभी भी आपको विश्वास दिलाता हूं कि इतना अगर समझ में आ गया है तो नीचे भी आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो थोड़ा सा दिमाग और भी थोड़ा आगे आपको लगाना पड़ेगा। देखिए अब हमें सबसे पहले हम क्या कहते हैं आपको, इसमें हमने कहा था ना कि सबसे पहले आपको बॉन्ड देख लेना है कि कितना बंध बन रहा है। तो इसी प्रकार हम इसमें देखेंगे कितना बंध बन रहा है। तो देखिए C H three single bond है, फिर से C H double bond, C H single bond, C H two single bond, C H double bond और सी एच टू ये है। तो अगर अब हम क्या देखेंगे, अब हम देखेंगे कि देखिए यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है। तो जहाँ पे डबल बॉन्ड होता है तो हमें ये देखना है कि डबल बॉन्ड सबसे पहले किधर से आ रहा है। यदि हम इधर से पहले करते हैं एक कार्बन दूसरे कार्बन, तो दूसरा कार्बन के कार्बन पर डबल बॉन्ड आ रहा है, और इधर से हम देखेंगे तो एक कार्बन पे ही डबल बॉन्ड आ रहा है। तो जिधर से कार्बन से मतलब जिधर से पहले डबल बॉन्ड आएगा उधर से हम गिनती स्टार्ट करेंगे। तो देखिए इधर से डबल बॉन्ड दो कार्बन के पार आ रहा है, इधर से एक कार्बन पर, तो इधर से हम गिनती करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः। देखिए ये थोड़ा सा हम अलग से बता रहे हैं, हमने कहा था ना प्रैक्टिस करेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो ये सब नियम के ही अंतर्गत आता है, परंतु मैं आपको नियम ना समझाकर मैं आपको सीधा डायरेक्ट यहाँ पे समझा रहा हूँ, क्योंकि नियम अगर समझने लगे तो बहुत ही बड़ा वीडियो होगा, ठीक है। अब मैं चाहता हूँ कि प्रैक्टिस करें, आसानी से समझ में आ जाए। तो देखिए इधर से डबल बॉन्ड पहले आ रहा है तो हम इधर से गिनती करेंगे एक दो तीन चार पाँच छः। अब मैं आपसे पूछूं कि देखिए अब इतना आपको सबसे पहले कर लेना है, उसके बाद आपको ये देखना है कि डबल बॉन्ड जो है वो पहले कार्बन से आ रहा है, ठीक है, उसके बाद डबल बॉन्ड किस पर है, तो चौथे कार्बन पे आ रहा है, ठीक है। तो हम यही लिखेंगे, पहले कार्बन पे आया ना तो हम लिखेंगे वन, ठीक है, और उसके बाद फिर से हम देख रहे हैं चौथे कार्बन पे आ रहा है तो कॉमा देंगे, फिर से फोर लिखेंगे, ठीक है, समझ में आ रहा है, वन कामा फोर लिख देंगे। ठीक है, उसके बाद अब हम देखेंगे कि देखिए उसके बाद हम देखेंगे डबल बॉन्ड यदि होता है तो उसको हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं इन। क्या कहते हैं, इन कहते हैं कि नहीं। तो अब डबल बॉन्ड आया तो इन हम कहेंगे, परंतु इन से पहले एक हम लगाएंगे जो है डाई, डाई इन। डाई के बाद हम क्या लगाएंगे, इन लगाएंगे। आप कहेंगे सर डाई आपने क्यों लगाया, क्योंकि आप देख रहे हैं कि डबल बॉन्ड यहां पर तो है ही, फिर से एक डबल बॉन्ड यहां पे है, मतलब दो डबल बॉन्ड है। तो यदि दो डबल बॉन्ड होता है तो डाई हम लगाते हैं। यदि तीन यहां पर, अगर सपोज that यहां पे एक और होता है, यहां पे एक और होता है, तो हम ट्राई इन लगाते हैं, सॉरी ट्राई तो लगाते हैं, फिर से अगर ट्रिपल बॉन्ड होता तो हम आइन लगाते, समझ में आ रहा है ना। और डबल बॉन्ड है तो डाई इन हम लगाएंगे। तो ये आप समझिएगा, पहले कार्बन पे था और चौथे कार्बन पे, तो फर्स्ट मतलब एक चार, ठीक है, वन फोर वन फोर डाई और फिर से इन। अब उसके बाद तब जाकर अब हम गिनेंगे तो एक कार्बन, दो तीन चार पाँच छः, छः कार्बन है तो हेक्स हम कहेंगे, तो इसको हम कहेंगे हेक्स। तो इसका आपका नाम याद रखेंगे, इसका नाम हम क्या कह सकते हैं, कह सकते हैं one comma four di ene hex, ये हम कह सकते हैं। या इसी का नाम हम इस प्रकार भी लिख सकते हैं, ये और बात ध्यान रखिएगा, इसी को हम चाहें तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं वन कामा फोर, ध्यान से समझेंगे, one comma one comma four, फिर से लिखेंगे डाई, ठीक है, और इस इन को हम इसके अंत में ले जाएंगे, मतलब हेक्स है फिर से इन कर देंगे तो हेक्स हेक्सीन हम कह देंगे। समझ में आ रहा है ना, हेक्स और इन, हेक्स और इन हेक्सीन हो जाएगा, तो one comma four di hexene हम कह सकते हैं। तो देखिए हमने आपको दो नामों को बता दिए, या तो आप ऐसे कहिए या तो आप ऐसे। मैंने आपको क्या समझाया कि सबसे पहले डबल बॉन्ड आप देखेंगे, डबल बॉन्ड कहाँ पर आ रहा है, तो पहले इधर से हम देखें तो इधर से पहले कार्बन पे आ रहा था, तो इधर से हम किए तो एक कार्बन और चौथे कार्बन पे आ रहा है, तो वन कामा फोर लिख दिया, दो बंद है तो हमने डाई इन कर दिया, ठीक है, तो डाई इन, और फिर से अब हमने गिन लिया तो छह कार्बन है तो हेक्स हमने कह दिया। या आप इसी को कह सकते हैं वन कामा फोर, ठीक है, डाई, ठीक है, दो है तो डाई, और फिर से अब हम गिन लेंगे तो हेक्स, और फिर से जब क्या है इन हम लगा देंगे कि डबल बॉन्ड है तो इन हमने लगा दिया हेक्सीन। तो मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा, बहुत ज़्यादा इस पर समय दे दिया क्योंकि ये थोड़ा सा क्या हुआ, हमने जंप किया हुआ है तो आपको थोड़ा समझ में आना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, ठीक है, एक एक बात समझ में आएगा। उसके बाद फिर से यहाँ पे अगर हम देखें तो एक दो तीन चार पाँच, इधर पांच कार्बन है। तो अब हम देखेंगे कि सबसे पहले ट्रिपल बॉन्ड, देखिए यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड यहाँ पे आ रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ट्रिपल बॉन्ड है, ठीक है, तो यहाँ पे अगर ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है ना, तो हम देखेंगे तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, देखिए इधर दो नंबर पे ही ट्रिपल बॉन्ड आ गया है। इधर से गिनेंगे तो एक, दो, तीन, चार नंबर पे आएगा, तो दो वाला पे आ जा रहा है पहले, तो हम इधर से ही लिखेंगे। तो दो आ रहा है तो हम लिखेंगे टू, ठीक है। और तीन है तो तीन के लिए हम आइन का प्रयोग करते हैं, तो टू आइन, टू आइन, और उसके बाद टू आइन के बाद meth, eth, prop, but, pent, ठीक है। तो पांच कार्बन है तो पेंट हम लगा देंगे, तो टू आइन पेंटेन कह देंगे। अरे पांच कार्बन होगा तो पेंट कहते हैं ना, तो टू आइन पेंटेन कह देंगे। या इसी को हम कहें तो टू, और इस आइन को हम क्या करेंगे, इधर लगा देंगे, तो टू पेंट पेंटाइन हम कह सकते हैं, तो टू पेंटाइन हम कह देंगे। समझ में आ रहा है ना। यदि दो कार्बन पे आ रहा है ट्रिपल बॉन्ड तो हम कह देंगे टू, और ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन हम अंत में जोड़ देंगे, और एक दो तीन चार पाँच है तो पाँच के लिए पेंट, और ट्रिपल बॉन्ड है तो आइन, तो पेंटाइन हमने कह दिया, तो टू पेंटाइन। तो मैं आशा करता हूं आपको समझ में आ रहा होगा। इतना जितना आप प्रैक्टिस करेंगे ना उतना और भी अच्छे से आपको समझ में आएगा। सातवें पे आते हैं। सातवां हमारा है C H three single bond C H double bond C H single bond C H triple bond C H. अब ये आ गया। अब मैं कहूं कि आपको फिर से क्या देखना है कि इसमें सबसे पहले ट्रिपल बॉन्ड है, तो देखिए डबल बॉन्ड, फिर से आ, सिंगल बॉन्ड के बाद डबल बॉन्ड, फिर से ट्रिपल बॉन्ड। तो अब हम देखेंगे कि सबसे पहले बॉन्ड कौन सा आ रहा है, ट्रिपल बॉन्ड। तो अगर हम इधर से गिनेंगे तो एक दो तीन चार पाँच, तो पांच नंबर पे ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है। और यदि हम इधर से गिने तो इधर से पहले नंबर पर ही ट्रिपल बॉन्ड आ रहा है, तो हम इधर से ही गिनेंगे एक दो तीन चार पाँच, इधर वाला हम छोड़ देंगे क्योंकि इधर से पहले आ जा रहा है। जिधर से पहले आ, मतलब बॉन्ड अधिक वाला बॉन्ड आ जाएगा, बंद आ जाएगा, उधर से ही गिनेंगे। तो पहले कार्बन पे तीन बॉन्ड आ रहा है ना, तो हम क्या लिखेंगे, फर्स्ट मतलब वन हम लिखेंगे, ठीक है, वन। अब वन के बाद तीन बॉन्ड है तो आइन हम लिखेंगे, तो वन आइन, ठीक है जी, वन आइन हमने लिख दिया। फिर से हम देख रहे हैं कि तीन नंबर पे फिर से डबल बॉन्ड है, तो वन आइन, फिर से लिखेंगे थ्री इन, थ्री इन करेंगे। थ्री इन क्यों किया, डबल बॉन्ड है तो थ्री, देखिए इन हम करते हैं कि नहीं डबल बॉन्ड में, तो थ्री इन कर दिया। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम कार्बन की संख्या जोड़ेंगे। तो देखिए एक दो तीन चार पाँच कार्बन है, तो पाँच के लिए पेंट हम लगाते हैं, तो पेंट हमने लगा दिया। तो या तो आप ऐसे लिख दीजिएगा one yne two, one yne three ene pent, या आप इसी को चाहें तो आप किस प्रकार लिख सकते हैं, इसी को चाहें तो इस इन को आप इधर लगा सकते हैं। तो इसको हम क्या कह सकते हैं, one yne फिर से वन आइन थ्री पेंटीन, ये भी आप कह सकते हैं, मतलब वन आइन थ्री पेंटीन भी कह सकते हैं। तो आशा करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा कि हम कैसे कर रहे हैं। समय आपका लग रहा है, मैं जानता हूँ जितना समय लगेगा ना उतना ही वीडियो वायरल होने का या बहुत से यूट्यूब मतलब प्रमोट कम करने लगते हैं, ठीक है, क्योंकि देखिए ये एवरेजिंग पर निर्भर करता है कि कितना लोग आपके वीडियो को देख रहे हैं, परंतु मुझे कोई दिक्कत नहीं है। मैं चाहता हूँ कि जो भी स्टूडेंट मुझसे सीरियस पढ़ रहे हैं उनको खासकर समझ में आ जाए। वीडियो लंबा हो रहा है कोई दिक्कत नहीं है, आप देख रहे हैं यही काफ़ी है। तो वीडियो को यदि पसंद आए ना तो सपोर्ट करने के लिए आप बस क्या कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, कमेंट सेक्शन में हमें बता दीजिएगा कि वास्तव में आपको ये वीडियो कैसा लगा। और यदि आप कुछ पे करना चाहते हैं तो पे ना करके आप केवल इतना ही कर दीजिएगा कि कम से कम अपने पांच दोस्तों के पास हमारे इस चैनल के लिंक को शेयर कीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा कि आप इस वीडियो को देख लीजिए, आपको IUPAC नामकरण समझ में आ जाएगा। और उनसे कहिएगा कि इस चैनल से पढ़ाई करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने सभी का लिंक दिया हुआ है, वहां से बेसिक टू हाई इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की पढ़ाई कर सकते हैं। तो आशा करते हैं आप सब कुछ समझ रहे होंगे। अब आता है ये दो बातें, अब इस देखिए, अब इनसे भी हार्ड ये वाला आ गया, ठीक है। तो इस प्रकार भी IUPAC नामांकन आ जाता है आपके लिए, तो इसको भी हम समझ लेते हैं। तो अब देखिए, अभी तक हमने अगर बॉन्ड पर था, बॉन्ड पर निर्भर अगर हम देख रहे थे कि बंध जिसका अधिक हो उधर से हम गिनेंगे। अब बंध के अलावा अब आपके क्या आ जाता है सी एच थ्री, मतलब इस प्रकार यदि आ जाता है सी एच थ्री ऊपर ऐसे लिखा हुआ हो, तो अब हम फिर से कार्बन की संख्या इधर से जोड़ेंगे तो एक, दूसरे और तीसरे कार्बन पे ये सी एच थ्री जुड़ा है, तो यदि हम इधर से जोड़ते हैं तो तीसरे नंबर पे आता है, और इधर से जोड़ते हैं तो एक और दो नंबर पे ही ये आ जाता है। तो जिधर से पहले आएगा उसे हम लिखेंगे, तो इधर से हम जोड़ते हैं एक दो, दो नंबर पे आ जा रहा है तीन और एक चार। तो अब देखिए ये दो नंबर पे आ रहा है ना, तो जब दो नंबर पे आ रहा है तो हम क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे टू। पहले दो नंबर पे आया तो हम लिखेंगे टू। अब ये बात याद रखेंगे कि सी एच थ्री को मिथाइल कहते हैं, क्या कहते हैं, मिथाइल। तो हम लिखेंगे मिथाइल, क्या कहते हैं, मिथाइल। सी एच थ्री को मिथाइल कहते हैं ना, तो टू मिथाइल। अब उसके बाद अब हम देख लेंगे कि तो देखिए कार्बन की संख्या कितनी है, एक दो, सॉरी एक दो तीन चार, चार कार्बन है तो पेंट हम, सॉरी चार कार्बन है तो ब्यूट ब्यूट, और इसके अंत में एन हम जोड़ देंगे तो ब्यूटेन हो जाएगा। समझ में आ रहा है ना, ब्यूटेन। ये बात आपको समझ में आ रहा होगा। देखिए हमने क्या किया कि एक दूसरे कार्बन पे इन आ, क्या आ रहा था, मिथाइल आ रहा था, तो टू मिथाइल हमने कर दिया। और उसके बाद सिंगल बॉन्ड सभी में है तो या तो हम एन ब्यूट लिख देते हैं या तो हम इसी को कहते हैं ब्यूटेन हम कह देंगे। जैसे यहाँ पे इन मतलब ऐसे यहाँ पे इन अब पेंट लिखा था तो हमने फिर से कर दिया ना, पेंटीन कर दिया, ठीक है। तो उसी प्रकार यदि हम चाहें तो इसी को हम फिर से ये भी लिख सकते हैं two methyl, two methyl N but but, या तो हम चाहें तो इस प्रकार भी लिख सकते हैं टू मिथाइल एन ब्यूटेन, ठीक है। एन हमने क्यों लिया, क्योंकि सिंगल बॉन्ड है तो इसलिए हमने एन, एन लगाते हैं तो एन लगा दिया। और यहाँ पे चार कार्बन, एक दो तीन चार है तो चार के लिए ब्यूटेन लगा दिया, तो ये हमने लगा दिया। तो या तो आप टू मिथाइल ब्यूटेन कहें या आप ये कह सकते हैं टू मिथाइल एन ब्यूट, ठीक है। तो दोनों में से कोई भी आप कह सकते हैं। अब आता है ये क्वेश्चन, आप सोच रहे होंगे कि सर इसमें तो पांच कार्बन है, यहाँ पे भी तो सी एच थ्री में कार्बन एक है, ठीक है। ये क्वेश्चन आना चाहिए, यदि आ रहा होगा तो मैं कहना चाहूँगा कि देखिए ये मिथाइल है ना, तो इसको हम छोड़ देंगे, हम सिंपल सा इधर ये वाला में हम देखेंगे सीधा जो लाइन है इसमें कार्बन कितना आ रहा है, समझ में आ रहा है ना। ऊपर में ये लाइनिंग वाला हम देखेंगे कि लाइनिंग में कितना कार्बन आ रहा है, उसको हम जोड़ेंगे। अब देखिए ये थोड़ा सा हार्ड आ गया, फिर से इससे भी हार्ड। देखिए इधर भी सी एच थ्री है, इधर भी सी एच थ्री है, सभी में सिंगल बॉन्ड है। तो अब आपको क्या करना है, आपको देखना है सी एच थ्री इधर से हम कर रहे हैं तो कितने नंबर पे आ रहा है। तो यदि इधर से करते हैं तो दो नंबर पे आ जा रहा है सी एच थ्री, और इधर से भी करते हैं तो दो ही नंबर पे आ रहा है। तो या तो आप इधर से गिनती कर सकते हैं या तो इधर से। तो चलिए हम सीधा इधर से लग रहा है तो इधर से हम करते हैं। तो एक दो नंबर पे आ रहा है ना, एक दो तीन चार पाँच, तो दो नंबर पे आ रहा है, ठीक है। और फिर से चार नंबर पे ही क्या है, मिथाइल है, तो हम क्या लिख सकते हैं, टू लिखेंगे, फिर से फोर लिखेंगे, टू फोर, ठीक है, टू और फोर और दो क्या है, मिथाइल है, तो हम क्या लिख सकते हैं, डाई लिख सकते हैं, डाई मिथाइल, डाई मिथाइल लिख सकते हैं कि नहीं। अरे हमने आपको बताया था ना कि यदि दो एक ही दो हो, ठीक है, यहाँ पे हमने डाई का उपयोग किया था ना, कहा था दो बंद है तो डाई इन लिख दिया है। उसी प्रकार दो क्या है, मिथाइल है तो डाई मिथाइल हम कर सकते हैं, तो डाई हमने मिथाइल कर दिया। और उसके बाद फिर से अब हम ये वाला कार्बन देखेंगे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच कार्बन है, तो या तो पाँच कार्बन है तो पेंट हम लिख देते हैं, पेंट, पाँच कार्बन होगा तो पेंट, और एक एकल इसमें सभी में एक बंद है ना, तो एन हम जोड़ देंगे तो पेंटेन हो जाएगा।
समझ में आ रहा है ना? तो two comma four di methyl pentane कर दिया, या आप पेंटेन ना लिखकर आप लिख सकते थे कि two four di methyl N pent, N pent भी लिख सकते हैं। एन क्यों, सिंगल बॉन्ड है तो पहले आपने एन लगा दिया, फिर से पांच कार्बन है तो पेंट लगा दिया। तो मैं आशा करता हूं कि ये हुआ आपका IUPAC नामांकन, जो कि हमने बेसिक लेवल से आपका स्टार्ट किया था और हाई लेवल तक हमने लेकर गया था। ऐसा नहीं है कि इससे भी हार्ड हार्ड नहीं है, बहुत ज़्यादा है। यदि आप कहेंगे तो पार्ट टू लाने के लिए तो मैं पार्ट टू भी लाऊंगा, परंतु मैं यही कहूँगा कि सबसे पहली बात तो इतना आप लिख लीजिए, उसके बाद अपनी आप बुक निकालिए। अब बुक में जितना भी आपका प्रैक्टिस सेट है जो आपके बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछे गए हैं उनका प्रैक्टिस कीजिए। अगर आपका 50% भी अगर आपको आने लग जा रहा है, 50 टू 60%, तो आप समझिए बहुत ही अच्छे हैं, ठीक है। और उसके बाद प्रैक्टिस कीजिएगा, क्योंकि अभी तो हम बेसिक लेवल से स्टार्ट किए हैं ना, बेसिक से हमने आपको बताया है, ठीक है। और यदि आपको समझ में आया है तो मैं यही कहूँगा प्यारा सा एक लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आप सपोर्ट नहीं करेंगे तो कौन करेगा। तो आशा करते हैं आप समझ रहे होंगे। और डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो वहाँ से जाइए, अपनी पढ़ाई कीजिए और पांच दोस्तों के पास इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।